वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही हिली और टेस्टी रेस्पी लेके आई हूँ जो कि सोया बड़ी और हरी मटर के साथ कोर्मा तो चलिए मैं दिखाती हूँ किसको मैं कैसे बनाती हूँ बहुत ही सिंपल और इजली बन जाता है तो यहाँ पे मैंने जो समाकरी लिये है आए दिखा दी कहते हूँ मैं और तीन से चार प्याज त्यूहे बारी काट लिया है मिडियिम साइज की प्यास थी और यहां पे मैंने 2 बरे टमाटडर बारी काट लिये है और ये धन्या की फत्ति गानिस के लिए रखे हैं और ये यहाँ पर हरी मिज़ दू बारी के मैंने काट लिए हैं और यहाँ पर मैंने मसाले लिये हैं तो मसाले में मैंने लिया है एवरेश्ट का सबजी मसाला और यह लिया है एवरेश्ट का गरम मसाला और यहाँ पे मैंने हींग ली है और यह नमक लिया है नमक जिदाल पिसमें दिखाऊंगी तो यहाँ पे मैंने और भी मसाले लिया है जिससे कि यह लिया है मैंने हल्दी पॉडर एक टी स्पूर मैंने लाज मिर्च पाउडर और एक टी स्पूर मैंने गरम मसाला हालका सा दरदरा घर में बनाया है और इसमें अधर कलस्म का पेश्ट है और दो तेज पत्ते हैं छोटे-छोटे एक बड़ी लाहिची है तो अब इससे बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैने गैस को आन करना है आन कर दिया है अब इससे रहती हम कोकर और इसमें मैं ढालल out HERE सरसो का तेल अगर आप कम खाना पसंद करते आतो थोड़ा कम भी डाल सकते हैं वैंने लिया इसके कॉड़िंग तो सरसो के तिल मैंने थोड़ा से डाल दिया है अब इससे जो है गरम हो गया है तो नमक हलका सा डाल देती हूं और ये बड़ी इसमें फ्राइ करूंगी अगर आक पास छोटी वाली सोय बड़ी है तो काटने क जरूवत नहीं है अगर थोड़ी सी बड़ी वाली जो आती है तो से आप छोटे टुगड़े बना सकते हैं चाकुर से काट सकते हैं बहुत अच्छे से कड़ जाता है फूलने के बाद तो इसमें मैं मटर भी साथ में फ्राइ कर लेती हूं इससे इसका बहुत ही अच्छा तेस्ट आता है दोनों को फ्राइ कर करूँगी इससे एक से दो मिनेट तक अच्छे से तेजांच पर फ्राइ करूँगी चलाते हुए तो इस देखिए फ्राइ हो गया है अब मैं इससे कटोरी में निकाल लेती हूं वापस तो देखिए मैंने निकाल लिया है अब इससी कुकर में वापस दोबारा तेल डालती हूं सरसो का क्याइब लिस्यान खकाने के लिए तो चलिए मैं डालना सुरू करती हूं तेल को कि मैं जितना तियï दिया था कि मने अध। आधा मने तप्राइब और आधा मैं में मसाले में भूनने में युच्छ करूंगी तो यह देखिए यहां पर तेल गरम हो गया दर मैंने डाल दिया हाफ टेश पून ही हिंक को थोड़ा चला दूंगी ताकि हिंक थोड़ी सी पक जाए कलर इसका चिंज हो जाएगा दो तेज पत्ते लिये हैं चोटे टुकड़े बना लिए इसके तीन हो गये हैं और यहां पर मैंने बड़ी लाइची भी डाल दी है अलकिसी बीच से तोड़के आप चाहते इसमें खड़े मसाले और भी डाल सकते हैं पर मैंने इतना ही डाला है बाकी सब पीस के रखी हूँ और यहां पर मैंने लिया है प्याज जो कि फ्राइब करूँगी डाल देती हूं अब इससे प्याज को जाता नहीं फ्राइब करना है बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए प्याज सोडी मूलायम हो जाए तत्ब तक पकाना है तो अब इसमें हरी मिर्च भी टालते हैं सब्गसाइ था कि साथ हारी मुर्च भी थोड़ी चाहे, तो यहाँ मैं इसमें टमाटर डालेते हूं , प्याज कर preview प्याज क्रणा देखा , मने बताया था कि हमका सब पक जाते हैं , बस मुलायम हो जा Monsta, दूहुज। धनिया के खुजबु पूरी सब्जी में बस जाती है तो यहाँ पर मैंने लिया सब्जी मसाला यहाँ पर यह है घरम मसाला फाल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर और अधर लेसन का पेश्ट इन सब को मैंने डाल दिया है अब इसमें जो है मैं पानी नहीं डालूँगी इसी टमाटर के पानी से अच्छे से पकाऊँगी बस इसमें थोड़ा सा नमक डालती हूँ नमक मैं सब्जी का नमक अभी ही एड़ कर देती हूँ कि मुझे बात में नहीं डालना होगा कट्टे में थोड़ी सब्ची नमक जो है पहले डाल दी तौडा अभी डाल रही हूं तो मेरा सारा नमक जो है 1.5 टेबल पून नमक होआ है और जैसे कि मैंने बता है नमक आपने कोड़े ही डहला करिए तो मैंने इसमें डाला यह देर टेबल इसमी जतनी मात्रा मैंने लिए ह तो इसे कुकर का ढखकन लगा देती हूँ ताकि यह भाप से मेरा टामाटर गल जाए बंद नहीं करूंगी बस रख दूंगी तो इसे चेक करती हूँ देखी काफी गल चुका है टामाटर तो इसे में थोड़ी देर खोल के जो है इसका जो पानी था कुकर के ढखकन में मैंने इसमें डाल दिया है भाप का पानी जो बना हुआ था और इसे में सलाजती हूँ तो देखिए बीना पानी के विए कहीं लगा नहीं है तल में बहुत दीमी आज पर आप जानते हैं टेमाटर पानी छोड़ता है तो इसे मैं गैस की फ्लेम जो है तेज करके जो है मैं इसे दो मिनिट तक अच्छे से भूंगी ताकि टेमाटर थोड़ा सा और गल जाए तो अब मैं इसमें डालती हूँ सोया बड़ी और हरी मटर इन सब को अच्छे से मिला लेती हूँ यह सब मिलाने से बहुत ही अच्छा टेश्ट आता है क्योंकि सब जीजे एक साथ मिल जाती है ADA इसमें गरम मसाला जो मैं ने वेटाया घरम मसाला भी यूश कर सकते perch खाना चाहाने तो मैंने इसको पीज़ की उभी बना हूँ इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा तो अब मैं इसमें पानी एड़ करूंगी इसे जाद देर नहीं पकाना है गरम मसाले को अब में पानी और तो मैंने यहां पर एक कटूरी पानी लिया है थोड़ा पाइक डाल दिया है अब इससे चला लोगी पहले अच्छा से मिक्स कर लिया है तो थोड़ा सा फणी आर डाल देती हूं मतल्य एक कटूरी पानी मैंने पुड़ेस में डाल दिया है कि स्वय बड़ी जो है पानी को सोकता है तो अब इससे मैं पोकर के ढखकन बंद कर देते हैं एक सीटी आने तक इसे पकाऊंगी गैस की फ्लेम मेरी तेजी रहेगी तो यहाँ पे सीटी आने वाली है सीटी आ गई है अब मैं गैस की फ्लेम बंद करती हूं और गैस निकलने तक का बेट करती हूं तो देखिए मेरी गैस निकल चुकी कुकर की तो इससे मैं खोलना चाहती हूं खोल रही हूं आप लोग को दिखाती हूं कि कितना प्यारा कलर आया है इसका अगर आप इस तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना की हूं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए गया तक इसी तरह से रेस्पी आप लोग को मैं डालती रहंगी और आप लोग देखते रहेंगी तो आप लोग के देखने से ही मैं इस तरह की रेस्पी और दीरे-दीरे करके कई रेस्पी यह डालेंगी तो यहां पर मैं उपर सडावती हूं थोड़ी सी धन्यागी पत्ती गार्निस कर देती हूं खाने के लिए बिल्कुल रेडी है तो इसे आप नान रोटी पराठा चावल के साथ खाई है बहुत ही टेस्टी होगा अगर आपको मेरी यह बनाने की रेस्पी पसंद आई हो सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा से ज्यादा से सेर्च कीजिए गा वीडियो देखने के लिए थाइंक यू